प्रदेश के मुख्य मंत्री शिवरात सिंग चौहान ने ट्वीट किया कि प्रदेश में गरीब परिवारों को पातरता पर्ची दी जाएगी जिसके मार्ध्यम से एक रुपई किलो में सभी गरीबों को गेहू दिया जाएगा प्रदेश में कोई गरीब भूका ना रहे गरीब की थाली कभी खाली ना रहे इस पर प्रतिक्रिया देने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं कॉंग्रेस के नेता भासकर जोशी और बीजेपी के नेता अनुपम पोर्वाल देखिये क्या कहते हैं आज मैंने आधन्य मुख्य मंत्वी जी शीवरात सिंग चुहन जी का टूइट पड़ा उसमें उन्होंने कहा है कि गरीबों को एक रुपे किलों में गेहू चावल खाद्य सामगरी मिलेगी यह बहुती अच्छी बात हैं यह तारिफ की बात हैं उनकी लिए कि वह एक रुपे किलों में गेहू चावल की खाद्य सामगरी गरीबों को देएंगे पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि उनकी जितनी भी गोश्णाय होती है सिर्फ कागश पर ही रह जाती है वह आम जनता तक पहुची नहीं पाती और इसी के कारण पिशली बाल चे उनको हार का सामना करना पड़ा था क्योंकि उनकी जितनी गोश्णाय थी वह कागश पर ही रह गई थी आम जनता तक पहुची नहीं पाई थी अब श्टक के तक बिज़ली के बिल माफ किये जाएंगे जनता को भनना ही यह गरीब को भनना ही वह आज भरे यह कल भरे पर बहन आए उनको को तो मेरा आदन यह मुख्यमंत्रीजी से निवे दन ये कि वह गेहुचावल देतो रहे पर वो गेहु चावल भी वो ऐसे देते कि जो खाने लायक ही नहीं रेते गरीब वो चावल गेहु खाई नहीं सकता है क्योंकि उसमें कीड़े पड़ जाते हैं खराब हो जाते हैं सड़ जाता है तो मेरा आदम ने मुख्य मंतर जी से निवेदा ने कि मह दे तो अच्छे दे हाम आदमी के खाने लायक दे गरीब खा सके उसको ऐसे दे माली स्रीं सिवासिंगी चोहान ने अभी एक वोपे किलो में जो गरीबों की सेवा करी है बहुत ही अच्छा काम करा है और आगे करते रहेंगे और गरीबों के लिए अभी जो 10,000 की योजना चलाई है बहुत ही अच्छा और हमारे जो नरहं मोदी जी जो है और उनी ने तो भूत ही अच्छा लोगों को बहुत अच्छा था तो पर आपका ने बहुत कुछ चीज़ें आ रही है जो भी लाटडाउन में भूत यूज़ करी लोगों ने उसको अच्छा से बाया है और स्वच्छता में बहुत धियान अखाया लोगों ने वह बहुत अच्छा काम करा है और सिवरा सिंग जो अभी वालडान में जो यह व अब इच्छा करता हूं कि आगे और बढ़ते रहें और चलते रहें पावर्ड बाइ आर्थ्रोस्प्रीनिग डेडिकेटेट सेंटर फोर आर्थ्रोस्कोपी एंड स्पोर्क्स इंजरिम्स